Hello friends, welcome back to my video. आज हम इस वीडियो में बात करेंगे torque के बारे में। What is torque? Torque क्या है बच्चों? आपको एक ऐसा एग्जांपल दूँगा जिससे आप कभी भी नहीं भूलोगे कि torque क्या है। वीडियो में बनने के लिए आप मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, इस वीडियो को अपने दोस्तों तक पहुंचाना ना भूलिए। चलिए शुरू करते हैं अपना टॉपिक जिसका torque. Torque सभी ने साइकिल, बाईसाइकिल और क्या चलाई होगी, कार वगैरह कुछ मर्जी चलाई होगी। तो आपने क्या देखा होगा बच्चे, जब अगर आप बाइसिकल चला रहे हो, ये कुछ हैंडल ऐसे बना होता है पुरानी बाइसिकल का। तो जब आप मोड़ पे सपोज करो आपको लेफ्ट टर्न करना है, जब आप लेफ्ट टर्न करोगे आप क्या देखते हो कि एक तो फोर्स आप ऐसे लगा रहे हो हाथ से और एक हाथ से फोर्स डाउनवर्ड लगा रहे हो। एग्जैक्टली एक फोर्स ऊपर लग रही है और एक फोर्स क्या लग रही है नीचे। ठीक है बच्चों, तो torque क्या होता है? Torque भी एक फोर्स ही होती है बच्चों। Torque एक फोर्स होती है। इस फोर्स का जो नाम होता है थोड़ा सा बदल देते हैं, जिसको हम क्या बोल देते हैं, टर्निंग फोर्स। क्या बोल देते हैं बच्चों? टर्निंग फोर्स। मतलब टर्निंग फोर्स, टर्निंग फोर्स। कोई भी चीज में घुमावदार अगर कोई बल लगे, हिंदी में बता दूँ, घुमावदार कोई फोर्स लगे तो उसको torque बोलते हैं। क्या बोलते हैं बच्चों? Torque. ठीक है, जैसे कि सपोज करिए एक ये बॉडी है घुमावदार, ठीक है, घूम रही है, तो मैं अग-, अगर मैं इसके फॉर्मूले को निकालूं, इसका फॉर्मूला क्या होगा torque का? तो torque का फॉर्मूला अगर मैं डेफिनेशन के थ्रू आपको बता देता हूं। Torque is defined as the product of force and perpendicular distance from the axis of rotation. तो क्या होता है ये? Torque is equal to force perpendicular distance, uh, into R. और दूसरे में मैं कह सकता हूं torque is equal to R perpendicular force या परपेंडिकुलर डिस्टेंस है, सॉरी बच्चों, torque is equal to force perpendicular distance है। क्या है? अगर क्रॉस आ जाए तो मैंने आपको ट्रिक बताई हुई है, साइन आ जाएगा एफ आर साइन थीटा। ये तो था बच्चे एक डेफिनेशन से मैंने torque को एक्सप्लेन किया। अब क्या हुआ देखिए, ये मेरा एक रिजल्टेंट वेक्टर आर ले लिया जो कि मेरा डिस्टेंस है। यहाँ पर ये हॉरिजॉन्टल पोजीशन को हम मेजर कर लें अगर हम, तो हमने जब पढ़ा था ये वाई एक्सिस हो गया, ये एक्स एक्सिस होगा, ये मेरा वर्टिकल होगा इस पॉइंट पर, ये हॉरिजॉन्टल होगा।
ये थीटा, इसको एफ साइन थीटा बोल लूँगा मैं और इसको बोलूँगा मैं एफ कॉस थीटा। डायरेक्शन इस डायरेक्शन में मूव करेंगे तो साइन थीटा है, तो इसलिए जो यहाँ पर ये इन दोनों के बीच का एंगल होगा वो परपेंडिकुलर डिस्टेंस होगा 90 डिग्री, जिसकी वजह से ये देखिए डिस्टेंस है ना, ठीक है, और ये फोर्स लग रही है, फोर्स लग रही है तो उसके ऊपर परपेंडिकुलर डिस्टेंस है, जो कि मैंने आपको यहाँ पर एक शो करके दिखा दिया डायग्राम में। यही तो था फोर्स इंटू परपेंडिकुलर डिस्टेंस। और परपेंडिकुलर का मतलब, अ, वर्टिकल, वर्टिकल का मतलब क्रॉस, क्रॉस का मतलब sine theta, you know very well. ठीक है बच्चों, अब इसी वीडियो में हम डिस्कस करेंगे एक और टॉपिक जिसका नाम है Angular momentum. बहुत इजी टॉपिक है। चलिए अब मैं बात करता हूं Angular momentum. हाँ जी बच्चों, ये Angular momentum है क्या? देखिए, अगर मैं Angular momentum को डिफाइन करूं एक छोटी सी डेफिनेशन से, पहले हम डेफिनेशन से थोड़ा देख लेते हैं। एंगुलर जो मोमेंटम है वो क्या बताता है? Angular momentum of a particle about the rotational axis defined as product of linear momentum of particle and perpendicular distance from axis and perpendicular distance from axis. Angular momentum को एल से रिप्रेजेंट किया था, आर मेरा डिस्टेंस है, मल्टीप्लाई, अ, पी क्योंकि मेरा लीनियर मोमेंटम था, ठीक है। अगर आप इसको और वे से लिखिए तो क्या है, L is equal to linear momentum, अ, के साथ प्रोडक्ट करना है परपेंडिकुलर डिस्टेंस को, जो कि मेरा क्या है, आर है। क्रॉस है, परपेंडिकुलर है, तो क्या आएगा बच्चों, आप सभी को पता है साइन थीटा, ठीक है। तो ये छोटी सी मैंने डेफिनेशन बता दी कि Angular momentum की क्या थी, और डेफिनेशन के अकॉर्डिंग मैंने आपको फॉर्मूला भी जनरेट करके बता दिया। अब है क्या एक्चुअली में डायग्राम से हम इसको एक बार थोड़ा और समझते हैं Angular momentum को। ये देखिए, एक सर्कुलर मैंने ले लिया और वाई एक्स एंड जेड, वही सेम पिछले टॉपिक Torque की तरह ये आर डिस्टेंस, ये मास, और यहाँ पर ये वेलोसिटी v ले ली। वेलोसिटी v है तो मोमेंटम क्या होगा, m इंटू we, ठीक है, इसी डायरेक्शन में।
तो जो मेरा जो मेरा यहाँ पर मोमेंटम है, जैसे कि फोर्स थी, परपेंडिकुलर टू क्या होगा, डिस्टेंस। तो यहाँ पर हमने जान लिया मोमेंटम के बारे में। और मोमेंटम की अगर मैं एसआई यूनिट बात करूं वो होती है किलोग्राम मीटर स्क्वायर पर सेकंड। चलिए हमने इस टॉपिक में जाना Angular momentum के बारे में, और Angular momentum एनालॉग है एक लीनियर मोमेंटम का। नेक्स्ट वीडियो में हम और अच्छा टॉपिक लेके आएंगे और एक अच्छी बातें लेके आएंगे। हो सके इस वीडियो को शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों के साथ। Thank you so much.